वीडियो शुरू होन तो पहला सब्सक्राइब कर लो सरदास्टेच चानल इस वीडियो देवेच तो हानू एनिमल मूवी बारे बहुत सारे स्पोईलर्स मेर सकते ने सो जे तुसी एफिल्म हजे नहीं देखी एंड देखन दा प्लान कर रहे हो सो तुसी एस वीडियो नू स् प्रॉब्लमाटिक चीज़ा होन पर फिल्म एक वर बंदे दे दिल ते दमाग नू खोड के रख दिन दी है पर पूरी फिल्म दे वेच ओ केडे सीन्स ने जिन्ना नू देखके शरीर एक वर कंब जान्दा है बंदा शौक हो जान्दा है सर्प्राइज हो जान्दा है आज पर फिल्म दे शुरुआती हिस्से वेच एक सीन आउंदा है जिते अनिल कपूर्दी बर्दे पार्टी चाल रही हो जान्दी है किसे कारण रनबीर कपूर्दी आपने जीजे दिना लडाई हो जान्दी है अनिल कपूर्दी आपने जीजे तो माफी मंगे पर फिल्ला था ओ मना करदा है पर फिर माफी मंगलेंदा है और दर्शकान लगदा है चलो सब नॉर्मल हो गया पर रनबीर कपूर्दी आपने लगदा है या हो की गया है एक मिन्ट पहला था सब ठीक सी ते हुण एक कर्चाड के चला है उस पॉइंट तो बाद अनिल कपूर्दी रनबीर कपूर्दा रिष्टा पूरी तरह बदल जान्दा है जो अग्गे चलके इस फिल्म दा वाइटल पॉइंट बनदा है फिल्म दे इंटरवल तो जस्ट पहला एक सीन आउंदा है जिते रनबीर कपूर्द की कंपनी दा ही एक इंपलोई अपनी बंदियां दी आर्मी लेके उस ते अटैक कार दिन दा है एक पासे कला हीरो आपने छोटे जहे ग्रोप दे नाल एंड दूजे पासे पूरी फॉज ते बैग्राउंड ते चालदा है अर्जन वैली गाना इस एपिक क्लैश नू वड़े पर दे ते देखके लू कंडे खड़े हो जान्देने सरदार बंदे एक एक लाइन जिमें ही गौन देने दर्शक पूरे जोश दे नाल पार जान देने पुपिंदर बबल दी अवाज बंदे दे दिल ते किसे कंडे वांग वाज दी है ते जी कारदा है उस अवाज नू सुनके वी बंदा आप ही जंग दे मैदान वेच उतर जाए एस सीन ता पहला ही अईना किलर सी पर जिमें ही मशीन गण इंट्रोड्यूस हुन दी है फिर ता दर्शक हेल ही जान देने थेटर वेच बस चीक का थे कूक का ही सोन रही है सन जदो मशीन गण आपने कारणा में दखा रही सी इस फिल्म दा जदो ट्रेलर रिलीज होया ते सोशल मीडिया ते फिल्म दी हिरोईन नू बहुत ज़ादा ट्रोल कीता गया भी उस दी एक्सेंट किनी फेक है पर फिल्म दे वेच इस तो उल्ट ओना दा एक सीन है जिते रश्मिका आपने ट्रोलर्स नू तगड़ा जवाब दिन दी है अपनी सिरे दी आक्टिंग दिनाल रणबीर कपूर किसे होर कुडी देनल सौंक आया हुंदा है ते रश्मिकानू कहिंदा है I slept with someone मैं किसे होर देनल सौंक आया है रश्मिका कहिंदी है अच्छा तुम बाते करते करते उसके साथ सो गए रणबीर कपूर कहिंदा है I am physically involved with someone ओ कहिंदी अच्छा तुम wrestling कर रहे थे उसके साथ क्योंकि ओ इस चीज नू accept नहीं कर सकती भी ओ किसे होर देनल involved होया है थोड़ी देर बाद ओ आप ही उसनू पूछ दी है और ये क्या हुआ फिजिकली involved with her slept with her ऐसे बोलो ना you have sex with her इस scene वेच जिमे रश्मिका रणबीर कपूर दी रेल बनांदी है उसनू कहिंदी है अभी मैं वी जाके किसे होर नाल सौननी है फिर तेनू किमेदा लगगेगा उसनू कहिंदा है मैं होन ही नहीं दे सकदा फिर उसनू कहिंदी है जाके उनू मार दे ताम यह उनू मना कर देंदा है एक confession scene अइना strong है भी इसनू देख के आज कल दियां modern day relationships expose हुंदिया नजर हुंदिया ने भी किमे सोशल मीडिया दे दौर विच loyalty दी कोई कदर नहीं दिस इस दे बेस्ट सीन अफ दिस फिल्म फिल्म दे वेच बॉबी दियोल दा रोल बड़ा छोटा है पर जिमे ही एक इरदार फिल्म दे वेच इंट्रोडूस हुंदा है वड़े परदेते अगला दिन्दा है दो व्या पहला ही होएने तीजा चाल रहे हुंदा है पर वेच कोई बंदा ओदे कानवेच ओदे प्रादी मौद दी खबर सुनांदा है बॉबी दियोल व्या दे सैटप दे वेच ही खबर सुनान वाले बंदे दा चकुआ देनाल चीर फाड कर दिन्दा है यह देख के व्या ते आये सारे गेस्ट ही नहीं दर्शक भी सुन हो जान्दे ने भी आ की हो गया अईनी बेरैमी देनाल बॉबी दियोल ओबंदे दी जान लेंदा है वी ओग कमजोर देलवाला बंदा ता देख ही नहीं साकदा अपनियां अखा बंद करनियां पहन गियां इस फिल्म दे वेच बॉबी दियोल एक डेफ क्यरेक्टर प्ले कर रहे है पर अई थे कल्ले उनना दे एक्स्प्रेशन्स देखके ही जान निकल जान दी है फिल्म दे कलाइमेक्स सीन वेच जड़ा बॉबी दियोल ते रनबीर कपूर दा फाइनल फाइट सीक्वेंस हुनदा है जिथे दोनों किरदार शर्टलेस होके एक दूजे नड़ हाथ अपाई कार देने ओ सीन सिनेमाटिकली बहुत ही अपीलिंग लगदा है ओ फाइट सीक्वेंस पॉइटरी बन जानता है जड़ो बैग्राउंड ते बीप राकदा सारी दुनिया जला देंगे गीत चालता है बदलाने मी पायाए जीदा इंतजार कीता सी अज रब्बा ओही देनाया है तुसी ना चांदे होएवी किरदाराली फील करोगे ए लाइन्ज सुनके अगला सीन जिड़ा थोड़ी रॉंग टे खड़े कार दिन्दा है ओ है फिल्म दा फाइनल सीन जिरी छोटी जही चलक तो हानू ट्रेलर वेच वी देखनू मिल गई सी जिते रनबीर कपूर अनिल कपूर नू कहिन्दा है आप बेटे की आक्टिंग करो मैं बाप बनता हू देल टोट जानदा है ओ देख दे टाइम जोदो रनबीर कपूर अपने पापा नू वो सारा टाइम याद कराऊंदा है जदो उसनू अपने प्योधी लोड सी पर प्योगोल टाइम ही नई सी ओदे लई कि में एक चंगा पैरंट बच्चे दी जिन्दगी बना सकदा है ते एक नौट सो चंगा पैरंट उस दी जिन्दगी तबाह कार सकदा है एस सीन तो हँन नू ए समजा के जानदा है बच्चे सिर्फ प्यार ते मापयोधे टैम दे पुक्के हंदेने जे ओ उननों नहीं मिल दा ते कई वार उस दे बदले उननों डूंगे जखम मिल जान देने जो सारी जिंदगी उननों पीडा दिन देने एस सीन ओन वाले बहुत सालन तक याद कीता जाएगा एस फिल्म दे वेच आइनने जादा न्यूड ते एडल्ट सीन ने भी कोज लोका नू ओ बहुत अनकमफटेबल कार साकते ने बहुत वार आइदना दे मौके वी याणगे जदो थोनू परदे ते हुंदी वाइलेंस देखके आपनियां अक्खा बंद करनियां पैन सो जे तुसी वाइलेंस एंड नूडिटी नहीं देख साकते ता एफिल्म शेयर थोड़े लई है ही नहीं बर हुड तक तो हड़े वीचो बहुत सारे लोका ने फिल्म देख ही लई होएगी सबस्क्राइब कर लो सरदास्टी चानल